Hello hello welcome welcome back back. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Tiago CNG plus AMT के बारे में, जो कि सात लाख नब्बे हजार रुपए ex-showroom में टाटा ने अभी अभी रिसेंटली ही इसका प्राइस रिवील कर दिया है। चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो make sure to subscribe this channel Prathamesh Admane. So let's start the video. तो गाइज टाटा मोटर्स ने ये जो गाड़ी है उन कस्टमर्स को ध्यान में रखते हुए बनाई है जिनकी डेली की रनिंग है और जिन्हें बार-बार बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में प्रवास करना पड़ता है, या हम उसे कह सकते हैं कि जिन्हें बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में अपनी गाड़ी चलाना पड़ता है, तो उन कस्टमर्स को ध्यान में रखते हुए टाटा मोटर्स ने ये गाड़ी बनाई है। और भाई जिनकी डेली की रनिंग है और उसको साथ साथ उन्हें फ्यूल एफिशिएंसी भी चाहिए और ट्रैफिक में बार बार गियर चेंज करने की दिक्कत नहीं चाहिए, तो उनके लिए ये गाड़ी एक वरदान होने वाली है। Comfort, build quality, fuel efficiency, automatic gear box और under eight to nine lakh rupees गाड़ी चाहिए तो ये गाड़ी उनके लिए काफ़ी अच्छी एक सौदा होने वाला है, क्योंकि टाटा टिगोर सीएनजी अफोर्डेबल होने के साथ साथ फ्यूल एफिशिएंसी भी आपको अच्छे तरीके से निकाल के देगी। टाटा टियागो टाटा की तरफ से आने वाली पहली ऐसी हैचबैक है जो कि टाटा ने अपनी ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी इसमें इंट्रोड्यूस की गई है। और भाई पहली ऐसी एंट्री लेवल कार है जो कि ऑटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ हमें सीएनजी का ऑप्शन भी प्रोवाइड कर रही है। और भाई seven lakh ninety thousand rupees से लेकर eight lakh ninety thousand rupees तक ये कार आती है। Car की टॉप वेरिएंट की प्राइस की बात करें ऑन रोड तो लगभग टेन लाख रुपीज़ तक ऑन रोड ये कार हमें मिल जाती है टॉप वेरिएंट में। और जो टियागो मैनुअल सीएनजी में आती है, मतलब iCNG नहीं है, जो कि नॉर्मल सीएनजी है मैनुअल में, तो उससे लगभग फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ ही ये कॉस्टली है, मतलब काफ़ी ज़्यादा महंगी भी नहीं है। लगभग सिर्फ फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस हमें मैनुअल सीएनजी टियागो में देखने को मिलता है AMT CNG के मुकाबले। टेरेंडो ब्लू कलर अभी रिसेंटली ही इस टाटा टियागो iCNG में इंट्रोड्यूस किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छा लगने वाला है काफ़ी सारे लोगों को। अगर हम इस कार के Mileage की बात करें, जो कि मेनली Mileage को देखते हुए ही लोग इसे चूज़ करने वाले हैं, तो लगभग 28 किलोमीटर पर केजी की ये कार हमें Mileage देने वाली है, ऐसी कंपनी क्लेम कर रही है। और टाटा मोटर्स का ये भी कहना है कि पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा परफॉर्मेंस इस गाड़ी का अच्छा हो चुका है और आपको पता नहीं चलेगा कि ये गाड़ी पेट्रोल से कब सीएनजी में स्विच कर रही है या फिर सीएनजी से कब पेट्रोल पे आ रही है। मतलब काफ़ी ज़्यादा जर्क फ्री परफॉर्मेंस इस कार आपको देने वाली है, ऐसा टाटा मोटर्स हमें बता रहे हैं। और उसके साथ ही भाई हमें 168 mm का ग्राउंड क्लियरेंस इस कार में हमें देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया माना जाता है। तो इस टाटा टियागो iCNG में हमें 73 PS की पावर देखने को मिलती है और 103 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और भाई टॉप वेरिएंट की मैंने आपको कीमत तो बताई है, लगभग ten lakh rupees on road कीमत जाती है और seven lakh ninety thousand rupees ex showroom से लेके eight lakh ninety thousand rupees ex showroom इस कार की प्राइस है, जो कि on road ten lakh rupees तक जाती है। और रेन सेंसिंग वाइपर फ्रंट में प्रोजेक्टर हेडलैम्प विथ हेलोजन के साथ, फॉग लैम्प, डीआरएल्स, आपको ये सारी चीज़ें फ्रंट में मिल जाएगी, जो कि लगभग सेम सी लुक हमें मिलने वाले है टियागो के हिसाब से। और फिनिशिंग भी काफ़ी अच्छी यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। अलॉय व्हील की जो डिज़ाइन है वो हाइपर स्टील व्हील हमें यहाँ पे देखने को मिलती है विथ व्हील कवर्स के साथ। और ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस इस कार में किया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। और ये दो सिलेंडर होने के साथ साथ हमें 60 लीटर की सीएनजी कैपेसिटी इस कार में हमें देखने को मिल जाती है। लगभग eight to eight point five K G C N G gas इसमें आ जाएगी आराम से। अगर हम बात करें इंटीरियर की तो डिसेंट सा इंटीरियर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, उसके साथ ही हमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। Climate controls, U S B C port for charging and steering wheel पे जो हमें क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता भाई। और स्टेयरिंग में लेफ्ट साइड में हमें टाटा का काफ़ी सारे कंट्रोल्स यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं और बीच में टाटा का न्यू लोगो, मतलब लोगो तो सेम है, सिर्फ जो टेक्सचर है थोड़ा बहुत आ, उसमें चेंजेस किए गए हैं। और उसके साथ ही स्टेयरिंग व्हील पे हमें कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं। क्रूज कंट्रोल तो भाई आपको देखने को मिलता ही नहीं है इस कार में। सीट हाइट एडजस्टेबल, उसके साथ ही इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओआरवीएम्स, और ये फोल्डिंग भी हो जाते हैं ओआरवीएम इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट, उसके साथ ही ये फोल्डिंग भी हो जाते हैं। और भाई इसमें एडजस्टेबल स्टेयरिंग व्हील होता है, मतलब टिल्ट होता है, सिर्फ टेलीस्कोपिक यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिलता है। और B S six phase two engine इस गाड़ी में इंट्रोड्यूस किया गया है और इंसुलेशंस भी हमें इस इंजन पे देखने को मिल जाता है। ये सारी चीज़ें तो अभी तक हो गई, लेकिन अब बात आती है ड्राइविंग डायनामिक्स की। आखिर भाई ये कार चलाने में कैसी है? तो मैंने यूट्यूब पे भाई काफ़ी सारे वीडियोस देखे और वीडियोस देखने के बाद मुझे ये कंक्लूजन मिला है कि भाई देखो, ये कार कौन लेने वाला है जिनका बजट लगभग eight to nine lakh rupees है या टेन लाख रुपीज़ के अंडर है, और जिनको एक फ्यूल एफिशिएंट गाड़ी चाहिए, कम कॉस्ट में चाहिए और उसके साथ से साथ ही आपको सीएनजी उसमें चाहिए, कंफर्ट चाहिए, लेकिन आप इस कार से काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस नहीं एक्सेप्ट कर सकते। और जिन्हें ट्रैफिक में गाड़ी चलाने में काफ़ी दिक्कत आती है मैनुअल गाड़ी, तो उनके लिए ये काफ़ी अच्छी गाड़ी होने वाली है, क्योंकि इस कार में हमें क्रिप मोड देखने को मिलता है। मतलब होता क्या है, जैसे ही हम ब्रेक छोड़ते हैं तो ये गाड़ी अपने आप चलने लगती है टेन टू ट्वेंटी के स्पीड में, जो कि ट्रैफिक में काफ़ी ज़्यादा काम की ये चीज़ है, क्योंकि विदाउट एक्सेलरेशन हमारी गाड़ी यहाँ पे उठ जाती है। और ये ये feature bumper to bumper traffic में काफ़ी ज़्यादा काम आता है, क्योंकि एएमटी होने की वजह से आपको कोई भी गियर चेंज करने की दिक्कत इस कार में नहीं आएगी और उसके आप हाई परफॉर्मेंस इस कार से एक्सेप्ट नहीं कर सकते। इस कार से आपको आप अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते कि आपको बस जैसे ही आप एक्सेलरेशन करेंगे ये कार ऐसे सुई की तरह से तो भाई ये गाड़ी आखिर है किसके लिए? तो भाई जिन्हें कंफर्ट चाहिए, कंफर्टेबल गाड़ी चाहिए, फ्यूल इकोनॉमी चाहिए, काफ़ी ज़्यादा ऐसा परफॉर्मेंस नहीं चाहिए कि भाई ऐसे पंजा लगाते ही गाड़ी ऐसे सुई की तरह भागे, ऐसा आपको इस कार में देखने को नहीं मिलेगा। डिसेंट सी परफॉर्मेंस इस कार में आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि भाई अगर हमारा एम ही फ्यूल इकोनॉमी निकालना है, हमें नॉर्मली ज़्यादातर ट्रैफिक में गाड़ी चलाना पड़ता है, तो हम क्यों भगाएंगे गाड़ी को, नॉर्मल सी बात है। तो फ्यूल इकोनॉमी इस गाड़ी का मेन एम मुझे यहाँ पे लगता है। और उसके साथ ही भाई आप इस गाड़ी से और भाई आप इस गाड़ी से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस की आशा नहीं कर सकते, क्योंकि नॉर्मल सी परफॉर्मेंस इस गाड़ी में हमें देखने को मिलेगी। और टियागो जो है ना वो काफ़ी समय से आने वाला पहला प्रोडक्ट है टाटा का, जो कि काफ़ी टेस्टेड और हम उस पर आग बंद करके विश्वास कर सकते हैं। और टियागो में जो सीएनजी आ रही है पहले से ही, वो काफ़ी अच्छे तरीके से आ रही है, इसमें कोई भी हमें ज़्यादातर प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। वेल एक टेस्टेड प्रोडक्ट हम इस कार को कह सकते हैं। और इसमें अभी ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी होने के होने के कारण इसमें काफ़ी अच्छी वैल्यू एडिशन कस्टमर को दी गई है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। और 80 टू 90 के स्पीड पे अगर हम इसे मेंटेन करते हैं परफॉर्मेंस में, तो आपको कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं आएगी और अच्छी खासी एवरेज भी आप इस गाड़ी से निकाल सकते हो। तो भाई कुछ यही मेरा ओपिनियन था इस कार पे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और जल्दी हमें 20 के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करने हैं। तो मिलते हैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ में। जय हिंद, वंदे मातरम।